जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों का Dhanesh GS में आप सबका स्वागत है। आइए हम समझते हैं कि हाल ही के अखबारों में एक आर्टिकल निकला था जिसमें बताया गया था कि पृथ्वी का भविष्य अब संकट में है। इस तथ्य के बारे में हम जानेंगे। उसके बाद से जानेंगे क्या होता है green house effect, क्या होता है global warming. उसके बाद से जानेंगे कि क्यों पूरे विश्व का जलवायु इतनी तेज़ी से बदल रहा है। उसके बाद से जानेंगे कि क्यों महासागरों का जल स्तर इतना तेज़ी से बढ़ रहा है। उसके बाद से जानेंगे कि क्या होता है स्टॉकहोम सम्मेलन, क्या होता है पृथ्वी सम्मेलन। इन सभी चीज़ों के बारे में हम एक एक करके समझेंगे। आइए अब हम समझते हैं कि पृथ्वी का भविष्य संकट में है। इस तथ्य को समझने से पहले हमें समझना होगा क्या होता है global warming और क्या होता है green house effect. आइए अब हम समझते हैं global warming के बारे में। Global warming का हिंदी में अर्थ होता है वैश्विक तापन। जब पृथ्वी के औसतन तापमान में वृद्धि होने लगती है तो उसे ही हम लोग कहते हैं global warming. अब हम जानेंगे कि कितना होता है पृथ्वी का औसतन तापमान। तो पृथ्वी का औसतन तापमान होता है 14 से 15 डिग्री सेल्सियस तक होता है। आइए अब हम समझते हैं कि क्या होता है green house effect. Green house effect का हिंदी में अर्थ होता है हरित गृह प्रभाव। इसकी संकल्पना को सबसे पहले प्रस्तुत किया था जोसेफ फोरियर ने। जब सूर्य से आने वाले अवरक्त किरणें पृथ्वी से टकराती हैं और टकरा के जब वापस जाती हैं तो वायुमंडल के द्वारा कुछ किरणों को अवशोषित कर लिया जाता है, जिससे कि पृथ्वी के औसतन तापमान में वृद्धि होने लगता है, जिसे हम लोग global warming के नाम से जानते हैं। इस प्रक्रिया को ही हम लोग green house effect कहते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि green house effect को कौन-कौन सी गैसें सबसे ज़्यादा प्रभावित करती हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाले प्रमुख गैसें हैं उसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, जलवाष्प है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, मीथेन है, ऑक्सीजन है और नाइट्रोजन ऑक्साइड है। इन सभी गैसों के कारण ही पृथ्वी के औसतन तापमान में वृद्धि होती है। केवल ये गैसें ही नहीं global warming के जिम्मेदार हैं, कुछ मानवीय कारण भी है जो global warming के जिम्मेदार है, जैसे कि बढ़ता हुआ प्रदूषण, वनों की हो रही तेज़ी से कटाई और उद्योगों से निकलने वाले धुएँ हैं। आइए अब हम समझते हैं कि इन गैसों का कौन सा देश कितना ज़्यादा उत्पादन करता है। तो सबसे ज़्यादा इन गैसों का उत्पादन करने वाले में चाइना अकेले 30% तक उत्पादन करता है, उसके बाद से अमेरिका करता है 15%, उसके बाद से यूरोपियन संघ जो कि 20 देशों का समूह है वह 9% तक करता है, उसके बाद से भारत लगभग 7% तक इन गैसों का उत्पादन करता है। आइए अब हम जानेंगे कि यह global warming विश्व के लिए कितना खतरनाक है। जब global warming से तापमान में वृद्धि होगा तो ग्लेशियर तेज़ी से पिघलेंगे। जब ग्लेशियर तेज़ी से पिघलेंगे तो महासागरों के जल स्तर में तेज़ी से वृद्धि होगा। जब महासागरों के जल स्तर में तेज़ी से वृद्धि होगा तो जितने भी समुद्र के किनारे बसे हुए नगर हैं वह सभी डूब जाएंगे। साथ ही साथ जितने द्वीप हैं वह सभी डूब जाएंगे और वह क्या हो जाएंगे, जलमग्न हो जाएंगे। और साथ ही साथ जलवायु में भी बहुत तेज़ी से परिवर्तन होगा। जैसे कि जहाँ पर बाढ़ आ रहे थे वहाँ पर सूखा पड़ने लगेंगे और जहाँ पर सूखा पड़ रहे थे वहाँ पर बाढ़ की समस्या आने लगेंगी। और जब बाढ़ और सूखा की समस्या आएगी तो विश्व में जहाँ भी कृषि लायक भूमि है वह सभी भूमि बर्बाद हो जाएंगी। जब भूमि बर्बाद हो जाएंगी तो वहाँ पे कृषि कार्य नहीं हो पाएगा। जब कृषि कार्य नहीं हो पाएगा तो विश्व में तेज़ी से भूखमरी की समस्या बढ़ेगी। जब विश्व में तेज़ी से भूखमरी की समस्या बढ़ेगी और तब नए नए बीमारियों का प्रकोप भी तेज़ी से बढ़ता चला जाएगा और जैव विविधता पूरी तरह से प्रभावित होगा और इसका खामियाजा पूरे दुनिया को एक दिन भुगतना पड़ेगा। अब आप सोच कर देख लीजिए कि यह कितना खतरनाक है global warming. आइए अब हम समझते हैं कि इस समस्या से बचने का क्या-क्या उपाय है। तो सबसे पहले पेड़ों के कटाई पर हमें रोक लगाना चाहिए और साथ ही साथ वृक्षारोपण को तेज़ी से बढ़ावा करना चाहिए, प्रदूषण को कम से कम करना चाहिए और नवीकरणीय ऊर्जा को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। और साथ ही इस समस्या से बचने के लिए कुछ सम्मेलन किए गए। आइए उन सम्मेलनों को हम एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले स्टॉकहोम सम्मेलन किया गया था 1972 में। उसके बाद से पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील में किया गया। उसके बाद से क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ संतानवे में किया गया। उसके बाद से 2015 में पेरिस सम्मेलन किया गया और उसके बाद हाल ही में कोप 26 का आयोजन किया गया। आशा करते हैं कि यह टॉपिक आपको समझ में आया होगा। जय हिंद।